हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के द्वारा दी जाने वाली गतिविधि पत्रक नंबर 8 करेंगे, जो कि class6to8 की है और ये वर्कशीट 25January2022 की है। तो जैसे कि अब आप लोगों को पता है कि पठन अभियान चल रहा है, 100 डेज का ये एक रीडिंग कैंपेनियन चल रहा है, जिसके अंदर क्या कहा जा रहा है, आप लोगों की रीडिंग स्किल को इम्प्रूव किया जा रहा है। तो इस पे अलग-अलग सब्जेक्ट्स की, हिंदी की, maths की और इंग्लिश की आपकी वर्कशीट्स आएंगी, एक्टिविटी शीट्स आएंगी, जिसमें आपको रीडिंग स्किल को इम्प्रूव करना है। तो ये आप अब तक आप समझ चुके हैं सभी स्टूडेंट्स अच्छे से। तो बहुत ही आसान सी, बहुत ही ईजी सी वर्कशीट होती है, एक्टिविटी शीट होती है, कुछ ड्राइंग्स होती है। तो जो आज की एक्टिविटी शीट है ये सिक्स क्लास, सेवन्थ क्लास और एट्थ क्लास तीनों के लिए ही सेम आती है और इसका सब्जेक्ट है गणित। तो आज की जो वर्कशीट है या एक्टिविटी शीट है गणित सब्जेक्ट की है, 25January2022 की है। तो क्योंकि अभी आज क्या है, 25 जनवरी है, है ना, तो कल क्या है बताइए, सोचिए सोचिए कल क्या है, 26 जनवरी को क्या होता है, गणतंत्र दिवस। तो आज की जो वर्कशीट है गणतंत्र दिवस से ही रिलेटेड है। तो आइए देखते हैं क्या कहा गया है आज की वर्कशीट में। क्या आप जानते हैं कि गणतंत्र दिवस प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है? तो आप ये बिल्कुल अच्छे से जानते होंगे, ये मुझे इतना यकीन है, सिक्स क्लास, सेवन्थ क्लास और एट्थ क्लास का बच्चा ये अच्छे से जानता है कि 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस भी कहते हैं। इस दिन 1950 में भारत का संविधान नियमों की किताब लागू हुई थी। तो एक्चुअली गणतंत्र दिवस क्या है? तो गणतंत्र दिवस क्या होता है, हमारा जो संविधान है, जो कानून है ना, उसकी एक बुक बनाई गई थी। तो उस दिन उस बुक को शुरुआत की गई थी, लागू की गई थी। कब? 1950 में। तो 26 जनवरी 1950 को, ठीक है, 1950 को भारतीय संविधान की एक बुक लिखी गई थी, जिसमें क्या कहा गया था, जिसमें जितने भी कानून हैं, नियम हैं, ये बनाए गए। तो ये नियमों की किताब कहो या कानून की किताब कहो, तो इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, गणतंत्र दिवस भी कहा जाता है। अब उसी से रिलेटेड यहाँ पे बहुत ही आसान से क्वेश्चंस है जिन्हें हमें सॉल्व करना है। तो आइए करते हैं इसे सॉल्व। तो आइए देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। चित्र में कौन सा राष्ट्रीय पर्व मनाया जा रहा है? तो ऊपर यहाँ पे चित्र दिया गया है, इस चित्र में कौन सा राष्ट्रीय पर्व मनाया जा रहा है? तो गणतंत्र दिवस। क्या हो जाएगा इसका आंसर? गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में रंगों की संख्या कितनी है? तो एक्चुअली अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय ध्वज में रंगों की संख्या 3 है, लेकिन अगर आप डीपली देखोगे, ध्यान से देखोगे तो रंगों की संख्या 5 होती है। कैसे? जो ये चक्र है अशोका चक्र, ये नीले कलर का होता है और इसके अंदर जो लाइनें हैं वो कितनी होती हैं, 5 होती हैं। तो कितने हो जाएंगे, 5। अगर आप 3 भी लिखेंगे तब भी गलत नहीं है, और अगर आप 5 भी लिखते हैं कुल मिलाकर तो सारे कलर कितने हो जाएंगे, 5 कलर भी हो जाएंगे। मार्चिंग टीम द्वारा बनाई गई आकृति का नाम बताइए। तो आइए देखते हैं।
तो देखिए मार्चिंग टीम द्वारा जो आकृति बनाई जा रही है ये कौन सी आकृति हो जाएगी? देखो ध्यान से देखो, इस आकृति को हम क्या कहेंगे? त्रिभुज। ये किस तरह की आकृति है? त्रिभुज। तो हम क्या लिखेंगे? मार्चिंग टीम द्वारा जो आकृति बनाई जा रही है उसका नाम क्या है? त्रिभुज। आप नोटबुक में किस तरह से करेंगे? एक त्रिभुज बना दीजिएगा सीधा सा, ये डायग्राम बनाने की आपको जरूरत नहीं है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? त्रिभुज। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? त्रिभुज। मार्चिंग टीम द्वारा बनाई गई आकृति का नाम बताइए, ठीक है। उसके बाद ऊपर दिए गए चित्र की मदद से दिए गए ध्वज में रंग भरिए। आपको क्या करना है? इसके रंग भरने हैं। तो सबसे ऊपर कैसा रंग हो जाएगा आप बताएंगे यहाँ से, सबसे ऊपर हो जाएगा केसरिया रंग। तो हम इस तरह से यहाँ पे केसरिया रंग फिल करेंगे। ध्यान से करेंगे आप भी अपनी नोटबुक के अंदर। एक आपको क्या करना होगा, नोटबुक के अंदर एक त्रिभुज, ये अपना राष्ट्रीय जो ध्वज है वो बनाना होगा, ठीक है। और लास्ट में हम कैसा कर देंगे? ग्रीन कलर। तो ये हो जाएगा ग्रीन कलर, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा राष्ट्रीय ध्वज। आप इसी तरह से अपना राष्ट्रीय ध्वज यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है, ध्यान से बनाएंगे, ठीक है, और सुंदर सा राष्ट्रीय ध्वज बनाइएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा राष्ट्रीय ध्वज। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिन्हें हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। मैंने केसरिया रंग की आकृति में भरा है, जिस रंग, देखो क्या कहा गया, मैंने केसरिया रंग जिस आकृति में भरा है उसका नाम। तो देखो यहाँ पे क्या कहा गया, नीचे दिए गए चित्र में वर्ग, आयत, वृत्त और गिन। अच्छा ये नीचे वाले क्वेश्चन से रिलेटेड है, इसको हम नीचे वाले क्वेश्चन में लिखेंगे। अब देखो यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो केसरिया रंग है वो किस आकृति में भरा है, आयत में भरा है ना, तो हम लिख देंगे आयत में भरा है। देखो ये सारे क्वेश्चन इससे रिलेटेड है। नेक्स्ट देखो क्या कहा है, मैंने हरा रंग जिस आकृति में भरा है उसका नाम बताओ। तो हरा रंग कहाँ भरा है, देखो ये हरा रंग भी क्या है, एक आयत ही है, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, आयत। इसके बाद कहा है मैंने नीला रंग जिस आकृति में भरा है उसका नाम बताओ। तो नीला देखो अशोका चक्र कैसा होता है, नीला, तो वो क्या हो जाएगा, वृत्त। क्या हो जाएगा, वृत्त हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से करना है और इंटरेस्ट के साथ में करना है। तो ये सारे क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में करेंगे, इस बात को ध्यान से समझिए। ये <coughs> ये सॉरी ये सारे जो क्वेश्चन है आप अपनी नोटबुक में करेंगे। अब हम देखते हैं आगे की वर्कशीट। अब हम देखते हैं आगे वर्कशीट में क्या कहा गया है। नीचे दिए गए चित्र में वर्ग, आयत, वृत्त और त्रिभुज गिनिए। चित्र में अपने मनपसंद रंग भी भरिए। तो आपको क्या करने हैं, रंग भी भरने, अपने मनपसंद के रंग भरिए। और आपको क्या करना है, इसके अलावा आपको यहाँ पर करना है कि इसमें इनकी संख्या बतानी है। तो देखो वर्ग क्या होता है, जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है। आयत क्या होता है, जिसकी आमने सामने की भुजा बराबर होती है। वृत्त क्या होता है, एक गोला, और ये है त्रिभुज। तो हमें ये सारी आकृतियां यहाँ पर ढूंढनी है। तो आइए देखते हैं, करते हैं इसको सॉल्व, ठीक है। तो पहले है वृत्तों की संख्या, हम वृत्त की संख्या काउंट करते हैं। तो देखो एक ये रहा और दो इसके अंदर है, ठीक है, तीन हो गए। यहाँ पे फिर देखो एक ये हो जाएगा चार, ये पाँच और ये छः, सात, ठीक है। यहाँ पे देखो आठ, नौ, दस, ग्यारह, इसके अंदर बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है, ये हुए। उसके बाद सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस ही हो गए। इसके बाद इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, तो हम यहाँ लिख देंगे सत्ताईस हमारे क्या हो जाएंगे, वृत्तों की संख्या हो जाएगी। अब हम कलर चेंज करते हैं, आप इसके अंदर अच्छे से कलर भी भर सकते हैं। उसके बाद है आयत की संख्या, तो हम आयत देखते हैं। आयत क्या होता है, अभी हमने समझा था जिसके आमने सामने की भुजा बराबर होती है। तो देखो पहले आयत हो जाएगा एक, फिर दो, फिर ये तीन, चार, पाँच, फिर छः, सात और आठ, नौ, दस और ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, इसके बाद ये एक अट्ठारह, ये एक उन्नीस, ठीक है। उसके बाद अगर देखो तो ये बीस, ये इक्कीस, ये बाईस, ये तेईस, ये चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस। हम्म, उसके बाद देखो तो ये बत्तीस और ये तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, ठीक है। अब और देखो और कहाँ पे निकल रही है आपको, ध्यान से देखो, एक और आपको यहाँ पे दिखेगी, ये भी पूरी एक आयत हो जाएगी। तो छत्तीस और सैंतीस कितना हो जाएगा, छत्तीस पैंतीस हुए थे ना, तो छत्तीस हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी, आयतों की संख्या हो जाएगी। उसके बाद देखना है हमें त्रिभुज, तो त्रिभुज देखो एक और दो त्रिभुज तो आपको बहुत आसानी से नजर आ जाएंगे, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखो यहाँ पर एक, दो और एक त्रिभुज यहाँ पे दिया गया है, तीन त्रिभुज यहाँ दिए गए हैं, तो ये कितने हो जाएंगे, पांच, ठीक है। देखो सभी अलग अलग कलर से कर रही हूँ जिससे कि आपको क्या हो जाए, समझना आसान हो जाए। उसके बाद है वर्गों की संख्या, तो वर्ग काउंट करते हैं, देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है, आठ तो हो गए। ये देखो ये भी एक वर्ग है नौ, ये भी एक वर्ग है दस, ठीक है। उसके बाद ये देखो ये भी एक वर्ग है ग्यारह और ये भी एक वर्ग है बारह। यहाँ तक हमें वर्ग दिखाई दे रहे हैं बारह। और भी आप इसके अंदर काउंट करो कि वर्ग इसके अंदर और भी है। देखो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो ये भी क्या हो जाएगा, एक वर्ग हो जाएगा चौदह, ठीक है, ये चौदह वर्ग हो गए इसके अंदर। और ध्यान से देखो आप इसके अंदर आपको कोई और वर्ग दिखाई देता है तो तकरीबन चौदह या एक और देखो यहाँ पे नज़दीक अगर कहीं वर्ग दिखाई दे रहा है आपको, तो जब आप ध्यान से देखेंगे तो चौदह इसके अंदर क्या हो जाएंगे, वर्ग हो जाएंगे। देखो क्योंकि अभी इतना मिसप्रिंट हो गया, ऊपर एक के ऊपर एक आया, तो हो सकता है कुछ एक आधा जो वर्ग है वो ऊपर नीचे हो जाए। देखने पे आप ध्यान से दोबारा, मैंने अलग अलग कलर से किया है कि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो आप भी क्या करेंगे, अब कलर करना है तो देखो जो भी ब्लैक वर्ग वृत्त है वो आप काले कर दीजिएगा, आयतों की संख्या आप क्या कर देंगे, रेड से कर दीजिएगा, त्रिभुज की संख्या ग्रीन से कर दीजिएगा ना, तो ये अलग फुल कलरफुल आप इसको करेंगे, डेकोरेट कर लेंगे सुंदर सा एक रफ चित्र ये आपको अपनी नोटबुक में बनाना है और उसको आप अच्छे से कलर कर देना है, ठीक है।
तो इस तरह से इसे आप ध्यान से करेंगे। अगर अभी देखो चौदह के अंदर हम और भी ऐड करते हैं, इसको सबको हटाती हूँ, फिर आपको कुछ वर्ग और दिखाती हूँ। देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये देखो ये रहा चौदह के बाद पंद्रह, यहाँ पे गर्दन में देखेंगे सोलह, यहाँ देखेंगे सत्रह हो जाएगा, उसके बाद हाथ में देखेंगे अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस। इस तरह से अगर छोटे छोटे वर्ग पे काउंट करेंगे तो चौदह के बाद हम क्या कर सकते हैं, कितने एक दो तीन चार पाँच छः सात हमने और कर दिए, तो टोटल कितने हो गए इक्कीस यहाँ पे वर्ग हो गए। तो ये भी आप काउंट कर लीजिएगा, अदरवाइज आप चौदह भी लिख देंगे तब भी काम हो जाएगा। तो हम ये वाले सारा क्वेश्चन कर चुके हैं। तो इस तरह से आप अपनी एक्टिविटी शीट को इंटरेस्ट के साथ करिएगा और वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से ज़रूर चेक करवाइएगा। Thank you guys.